नमस्कार विद्यार्थियों, ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। अपन पार्टनरशिप का चैप्टर नंबर तीन पढ़ रहे थे, साझेदार का अवकाश ग्रहण एवं उसकी मृत्यु पर लेखांकन। आज अपन उससे टॉपिक को आगे कंटिन्यू करते हैं। अपन आज पढ़ेंगे निवृत्ति की दशा में बीमा पॉलिसी का समायोजन, यानी कि जब साझेदार क्या कर लेता है, फर्म छोड़ के चला जाता है, फर्म से अवकाश ग्रहण कर लेता है, अगर उस दशा में अगर जीवन बीमा पॉलिसी ले रखी हो उसका समायोजन कैसे करते हैं, उसके बारे में आज अपन बात करेंगे। किस प्रकार से प्रविष्टियाँ करते हैं, किस प्रकार से अपन उसका बंटवारा करते हैं, कौन से रेशियो में बंटवारा करते हैं, समर्पण मूल्य क्या होता है, इन सारी बातों के बारे में आज अपन जानेंगे। तो देखो देखो निवृत्ति की दशा में बीमा पॉलिसी, सबसे पहले अगर बात करें बीमा पॉलिसी, लाइफ इंश्योरेंस यानी संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी, जीवन बीमा पॉलिसी की बात करते हैं। देखो देखो लाइफ इंश्योरेंस होता क्या है कि जो फर्म होती है उसमें साझेदारों की संख्या चाहे दो हो, चाहे तीन हो, चार हो। अब फर्म के मन में हमेशा ये डर रहता है कि आज अपने साझेदार हैं, कल ने किसी को बाई चांस कुछ नुकसान हो जाए, या कल ने कोई साझेदार फर्म छोड़ के चला जाए, ठीक है, या कल ने कोई फर्म के साथ ऐसी दुर्घटना घट जाए जो फर्म के साझेदार उनके साथ, जिससे कि फर्म का नुकसान हो, तो उस नुकसान की भरपाई के लिए वो क्या करवा लेते हैं, बीमा करवा लेते हैं। सभी साझेदारों का क्या करवा लेते हैं, बीमा करवा लेते हैं, इंश्योरेंस करवा लेते हैं, ठीक है। वो क्या कहलाता है, बीमा। अब बीमा क्या है, सभी साझेदार है जितने भी, उन सभी साझेदारों का क्या करवा लेते हैं, जीवन बीमा करवा लेते हैं, जिसको फर्म है पॉलिसी को बढ़ती रहती है, जीवन बीमा करवा लेते हैं। अगर बात करें सभी साझेदार, सभी साझेदारों पर संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी ले रखी हो, यानी कि जॉइंट लाइफ पॉलिसी, जिसको अपन बोलते हैं शॉर्टकट में जे एल पी, यानी जॉइंट लाइफ पॉलिसी, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी, यानी जॉइंट यानी संयुक्त रूप से। कई बार आपने सुने होंगे जॉइंट अकाउंट, यानी जब दो व्यक्तियों को साथ में, तो मान लो एक फर्म में तीन साझेदार हैं, कितने साझेदार हैं, तीन साझेदार हैं, और तीनों ही साझेदारों ने क्या ले रखी हो, तीनों साझेदारों ने एक पॉलिसी ले रखी हो, जॉइंट लाइफ पॉलिसी, यानी जिसे अपन बोलते हैं जेएलपी ले रखी हो, यानी कि तीनों साझेदारों की संयुक्त रूप से एक जेएलपी है जिसकी यह फर्म क्या करती है, इसने बढ़ती है, तो ये कहलाएगी संयुक्त रूप से। एक होती है आईएलपी, जिसे अपन आगे पढ़ेंगे इसी चैप्टर में, आईएलपी इंडिविजुअल लाइफ पॉलिसी यानी व्यक्तिगत जीवन बीमा पॉलिसी। देखो जेएलपी में होता है जॉइंट लाइफ पॉलिसी और आईएलपी का इंडिविजुअल लाइफ पॉलिसी यानी व्यक्तिगत जीवन बीमा पॉलिसी, और जेएलपी का मतलब संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी। फर्क क्या होता है, जेएलपी होती है वो सभी साझेदारों की संयुक्त रूप से एक साथ होती है, और आईएलपी ये प्रत्येक साझेदार की व्यक्तिगत रूप से अलग अलग होती है। जैसे किसी साझेदार की अस्सी हजार का बीमा करवा रखा हो, किसी का दो लाख का हो, तो ये अलग अलग होता है, प्रत्येक व्यक्ति का इंडिविजुअल होता है। और जबकि ये जेएलपी है, ये सभी साझेदारों की संयुक्त रूप से एक ही होती है। तो आगे अपन बात करते हैं, देखो देखें कि निवृत्ति की दशा में जब साझेदार अवकाश ग्रहण करता है तब किस प्रकार से समायोजन करते हैं अपन। देखो देखें अब देखो, यदि संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी, यदि संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी यानी कि जेएलपी, यानी बात करें जेएलपी, सभी साझेदारों के, सभी साझेदारों के जीवन पर ले रखी हो तो निम्न परिस्थितियां बनती है। तो देखो अब क्या है, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी, जॉइंट लाइफ पॉलिसी सभी साझेदारों के जीवन पर ले रखी है। जब सभी साझेदारों के जीवन पर ले रखी है तो निम्नलिखित जो आपको मैंने बता रहा हूँ, अब बताऊंगा आपको, वो कंडीशन बनती है। कब? जब जेएलपी है सभी साझेदारों के जीवन पर संयुक्त रूप से ले रखी हो। इसमें भी देखो नंबर एक बात करें तो जो प्रीमियम है, अब बात करें प्रीमियम क्या होता है। आपके घर में कभी कहीं किसी ने करवा रखा हो, बीमा करवा रखा हो, जैसे एलआईसी से करवा रखा हो, किसी और कंपनी से करवा रखा हो, बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनी है उनसे करवा रखा हो, तो आप क्या एक निश्चित समय बाद किस्त भरते हो, प्रीमियम की राशि भरते हो। ये आपने हाफ ईयरली करवा रखा है तो छः महीनों में, क्वार्टरली करवा रखा है तो तीन महीनों में, और आपने ईयरली करवा रखा है तो एक साल में आप एक किस्त भरते हैं पाँच हज़ार की, दस हज़ार की। वो क्या कहलाते हैं, प्रीमियम। कई बार होता है ना, आता है जब आप प्रीमियम लेट कर देते हैं, भरते नहीं है तो आता है पीछे से जो आपकी पोस्ट भी आती है कि आपका प्रीमियम हो ड्यू चल रहा है, यानी कि ये किस्त की राशि आपकी बकाया चल रही है। तो अब इसमें डिपेंड करता है कि प्रीमियम को व्यापारिक खर्च माना जाए, प्रीमियम को व्यापारिक खर्च माना जाए, और नंबर दो बात की जाए प्रीमियम को पूंजीगत खर्च माना जाए, पूंजीगत खर्च माना जाए। अब बात करें कि सर व्यापारिक खर्च और पूंजीगत खर्च मानने से फर्क क्या होता है। देखो व्यापारिक खर्च का मतलब है कि आप जो भी अगर आपने सभी साझेदारों के जीवन पर जेएलपी ले रखी है और आप हर महीने या आपने क्वार्टरली या हाफ ईयरली या ईयरली आप मान लो हर साल दस हज़ार रुपये की किस्त भरते हैं, दस हज़ार का प्रीमियम भरते हैं, इसको अपन व्यापारिक खर्च मानते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अपन जैसे कि किसी जो आपकी साझेदारी फर्म है उसका अपन जैसे रूटीन का खर्चा होता है, आयगत प्रकृति का खर्चा होता है, उस प्रकार का अपन खर्चा मानते हैं, व्यापारिक खर्च मानते हैं कि व्यापार से संबंधित मद है। किससे संबंधित मद है? व्यापार से संबंधित मद है। जैसे अपन मान लो किसी चीज़ के रिपेयरिंग का खर्चा करवाते हैं, मेंटेनेंस का खर्चा कराते हैं, या किसी चीज़ का रेंट का रेंट देते हैं किसी का, तो ये सब या सैलरी देते हैं, जैसे ये व्यापारिक खर्च हैं, उसी प्रकार अपन इसको प्रीमियम को क्या माने, व्यापारिक खर्च माने।
और नंबर दो है प्रीमियम को अपन क्या माने, पूंजीगत खर्च माने। देखो पूंजीगत खर्च का मतलब होता है अपन उसको क्या माने, एसेट्स माने, संपत्ति माने, ठीक है। पूंजीगत खर्च माने अपन उसको क्या माने, कैपिटल एक्सपेंडिचर माने, यानी कि अपन इसको कहाँ शो करें, बैलेंस शीट में शो करें, चिट्ठे में शो करें, क्योंकि पूंजीगत खर्च होते हैं वो सारे बैलेंस शीट में शो किए जाते हैं। या तो पूंजीगत खर्च में क्या होता है, ये आपके एसेट्स और लाइबिलिटीज से रिलेटेड क्या होती है, मदद होती है। तो आपको डिपेंड करता है कि आप इसको पूंजीगत खर्च माने या व्यापारिक खर्च माने। तो दो परिस्थिति में देखो, प्रीमियम को व्यापारिक खर्च माना जाए या नंबर दो प्रीमियम को पूंजीगत खर्च माना जाए। अब अपन पूंजीगत खर्च मानते हैं, इसका मतलब अपन जो प्रीमियम भरते हैं दस हज़ार रुपये, ये अपने दस हज़ार रुपये क्या मानते हैं कि अपने क्या है, एसेट्स है, ठीक है, विनियोग मानते हैं अपन इसको, इन्वेस्टमेंट मानते हैं, ये अपनी संपत्ति है। जबकि व्यापारिक खर्च का मतलब होता है कि अपन का रूटीन का खर्च है, अपना जो दैनिक क्रियाकलाप का खर्च है वो खर्चा है, जिस प्रकार अन्य खर्चे होते हैं उसी प्रकार का, यानी अपन इसको अलग से कोई संपत्ति वगैरह नहीं मानते हैं प्रीमियम को। तो देखो सबसे पहले अगर अपन प्रीमियम को व्यापारिक खर्च मानते हैं, जब अपन प्रीमियम को व्यापारिक खर्च मानते हैं तो इस दशा में क्या होता है, देखो सबसे पहले इसकी बात करते हैं, अपन प्रीमियम को व्यापारिक खर्च माना जाए। देखो ऐसी दशा में, इस कंडीशन में जिस दिन साझेदार निवृत्त हो रहा है, जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है, अवकाश ग्रहण कर रहा है, जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण रहा है उसी दिन, उसी दिन का पॉलिसी का समर्पण मूल्य। अब बात करेंगे समर्पण मूल्य, सर समर्पण मूल्य सरेंडर वैल्यू क्या होती है। देखो समर्पण मूल्य के बारे में बता देता हूँ सबसे पहले। अगर समर्पण मूल्य है तो यहाँ जानना जरूरी है कि समर्पण मूल्य क्या होता है, सरेंडर वैल्यू। देखो जब अपन बीमा कंपनी से किसी पॉलिसी को करवाते हैं और अपन प्रीमियम भरते हैं, और जब पॉलिसी क्या होती है, या तो मैच्योर होती है, जब पॉलिसी क्या हो जाती है, मैच्योरिटी डेट हो जाए, कंप्लीट हो जाए, या फिर आपके सामने यह होता है कि आपकी पॉलिसी कंप्लीट होने से पहले किसी साझेदार की जिसकी पॉलिसी अपन ने करवा रखी उसकी क्या हो जाए, मृत्यु हो जाए, तब पॉलिसी की राशि कंप्लीट मिलती है। लेकिन ये दोनों परिस्थितियां नहीं हो, ना ही पॉलिसी की मैच्योर हो और ना ही किसी साझेदार की मृत्यु हो, परंतु अपन क्या करते हैं, पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखते हैं, यानी कि अपन बीमा कंपनी से जो अपन ने पॉलिसी करा रखी है उस पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखने पर बीमा कंपनी से जो राशि अपन को मिलती है वो राशि समर्पण मूल्य कहलाती है, सरेंडर वैल्यू कहलाती है। मान लो कि 20 साल की पॉलिसी है, बीस साल तक भरनी है और पाँच हज़ार रुपये वार्षिक किस्त है, ठीक है। अपन ने मान लो दस किस्त, पाँच किस्तें भर दी, पाँच पाँच हज़ार की पाँच किस्तें भर दी और अपन पच्चीस हज़ार रुपये भर दिए पाँच साल तक। अब अपन आगे पॉलिसी को चालू नहीं रखते हैं तो अपने क्या पच्चीस हज़ार रुपये ऐसे चले जाएँगे, अपन को क्या कुछ भी नहीं मिलेगा? बिल्कुल कुछ तो मिलेगा। और जो अपन पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखने पर, पाँच साल के बाद पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखने पर बीमा कंपनी से अपन को जो राशि मिलेगी, जो राशि अपन को प्राप्त होगी, वो राशि क्या कहलाएगी? समर्पण मूल्य कहलाएगी, सरेंडर वैल्यू कहलाएगी। जैसे कि अगर मान लो कि बीमा कंपनी पाँच साल बाद अपन को पंद्रह हज़ार रुपये देती है सरेंडर वैल्यू की, नहीं नहीं, पाँच साल बाद अगर आप पॉलिसी को बंद करते हैं तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। तो ये पंद्रह हज़ार रुपये की राशि अपने लिए समर्पण मूल्य सरेंडर वैल्यू है, जब अपन बीमा पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि समर्पण मूल्य क्या होता है। तो जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है, ठीक है, उस दिन अपन क्या करेंगे, पॉलिसी के समर्पण मूल्य की राशि, जो पॉलिसी के समर्पण मूल्य उसी दिन का पॉलिसी के पॉलिसी, तो जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है उसी दिन, उसी दिन पॉलिसी के समर्पण मूल्य की राशि को, देखो यहाँ पर सभी साझेदार क्या है, सभी साझेदार अवकाश ग्रहण का साझेदार पुराना साझेदार है, तो सभी साझेदारों में पुराने अनुपात में, कौन से रेशियो में, ध्यान रखना पुराने अनुपात में, ओल्ड रेशियो में, पुराने अनुपात में बांट देते हैं। किसको? समर्पण मूल्य की राशि को, ध्यान रखना सरेंडर वैल्यू को। यानी कि जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है उस दिन जो पॉलिसी का समर्पण मूल्य है उस समर्पण मूल्य की राशि को अपन सभी साझेदारों में उनके पुराने अनुपात में बांट देंगे। और समर्पण मूल्य क्या होता है इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, एक बार और बता देता हूँ। पॉलिसी को बीमा कंपनी की जो पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखने पर बीमा कंपनी से प्राप्य होने वाली राशि समर्पण मूल्य कहलाती है। यानी पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखने पर बीमा कंपनी से जो राशि मिलती है उसे अपन समर्पण मूल्य कहते हैं। तो जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है उसी दिन जो पॉलिसी के समर्पण मूल्य राशि है उसे क्या करते हैं, सभी साझेदारों अपन क्या करते हैं, पुराने अनुपात में बांट देते हैं। तो इसमें किसी कोई दिक्कत नहीं होगी, ये चीज आप समझ गए होंगे। अब देखो इसमें भी आगे और कुछ होता है। अब होता क्या है कि अपन पॉलिसी खाते को खुला रखना चाहते हैं या पॉलिसी खाते को बंद करना चाहते हैं, ये दो इसमें और बातें होती हैं कि अगर अपन पॉलिसी खाते को खुला रखना चाहें या अपन पॉलिसी खाते को क्या करना चाहिए, बंद करना चाहे। अब देखो, देखिए अब अपन ने ये तो कर लिया इतना तो। अब देखो यदि जो शेष साझेदार हैं, जो शेष साझेदार का मतलब जैसे ए बी सी तीन साझेदार है, सी ने अवकाश ग्रहण कर लिया तो पीछे साझेदार बच्चे कौन, ए और बी, ये साझेदार क्या कहलाएँगे, शेष साझेदार कहलाएँगे, रिमेनिंग पार्टनर कहलाएँगे। तो देखो यदि शेष साझेदार, अब शेष साझेदार क्या करते हैं, शेष साझेदार के पास दो ऑप्शन है, या तो पॉलिसी खाते को आगे खुला रखना चाह, खुला रख सकते हैं या फिर उसे क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। तो देखो यदि शेष साझेदार समर्पण मूल्य की राशि से, यदि शेष साझेदार समर्पण मूल्य की राशि से, यदि शेष साझेदार समर्पण मूल्य की राशि से पॉलिसी खाता, पॉलिसी यदि शेष साझेदार समर्पण मूल्य की राशि से पॉलिसी खाता खुला रखना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, तो समर्पण मूल्य की राशि को कहाँ दिखाएँगे, चिट्ठे में, यानी कि बैलेंस शीट में दिखाएँगे। ये देखो, ये देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण करा उसी दिन पॉलिसी समर्पण मूल्य राशि को क्या करेंगे, सभी साझेदारों पूरा अनुबंध बांट देते हैं। उसके बाद देखो यदि शेष साझेदार पीछे जो साझेदार बचते हैं अगर वो समर्पण मूल्य की राशि से पॉलिसी खाता खुला रखना चाहते हैं तो समर्पण मूल्य की राशि को चिट्ठे में बैलेंस शीट में दिखाएँगे। और कौन साइड दिखाएँगे, एसेट साइड, संपत्ति पक्ष में। ध्यान रखना बैलेंस शीट में कौन साइड में, संपत्ति पक्ष में, यानी कि बैलेंस शीट में कौन से पक्ष में दिखाएँगे, बैलेंस शीट में अपन संपत्ति पक्ष में दिखाएँगे। तो इसमें किसी को डाउट नहीं होगा। अब देखो आगे अपन बात करते हैं, तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब देखो यदि शेष साझेदार क्या करना चाहते हैं, अगर इसको क्लोज करना चाहे, यदि शेष साझेदार पॉलिसी खाता बंद करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि अपन नहीं इस पॉलिसी खाते को आज कंप्लीट करना, क्लोज करना चाहते हैं, अब अपन अपना अपना क्या कर लेंगे, ये साझेदार जाने के बाद अपना नया खुलवा लेंगे, इसको अपन समाप्त करना चाहते हैं। तो देखो यदि साझेदार पॉलिसी खाता बंद करना चाहते हैं तो क्या करेंगे अपन, तो शेष साझेदारों में नए अनुपात में समर्पण मूल्य की राशि को बांटेंगे।
देखो देखिए अब क्या है, अपन पॉलिसी खाते को बंद करना चाहते हैं, यदि सह साझेदार पॉलिसी खाते को बंद करना चाहते हैं तो अपन समर्पण मूल्य की राशि को सह साझेदारों में नए अनुपात में बांटेंगे। तो इसमें ये चीज़ भी आप नोट कर लेना, यदि सह साझेदार पॉलिसी खाता बंद करना चाहते हैं तो अपन क्या करेंगे, तो इसे साझेदार क्या करेंगे, सह साझेदार है कौन से अनुपात में बांटेंगे, इसे नए अनुपात में समर्पण मूल्य की राशि को बांटेंगे, यानी कि वहन करेंगे। इनको क्या किया जाएगा, साझेदारों को डेबिट किया जाएगा, यानी कि ये राशि इनके लगेगी तो अपन इसको क्या करेंगे, सह साझेदारों को जो अगर बंद करना चाहते हैं तो डेबिट करेंगे। अब अपन बात करते हैं प्रविष्टियों की, कि प्रविष्टियाँ किस प्रकार होगी। देखो देखें देखो देखें सबसे पहले अगर बात करें समर्पण मूल्य की राशि का लेखा करने पर, देखो देखिए सबसे पहले बात करें समर्पण, देखो देखिए समर्पण मूल्य की राशि का लेखा करना पर, लेखा करने पर जो समर्पण मूल्य है जो आपको बीमा कंपनी से पॉलिसी को आगे चालू नहीं करने पर मिल रहा है वो मूल्य समर्पण मूल्य है। तो समर्पण मूल्य की राशि का लेखा करने पर देखो समर्पण मूल्य सरेंडर वैल्यू है, सभी साधनों के जीवन पर संयुक्त बीमा पॉलिसी ले रखी है, प्रीमियम को व्यापारिक खर्चा मानते हैं, तो यानी कि प्रीमियम खर्चा कौन चुका रही है, फर्म चुका रही है, और तीनों साझेदारों का हक है। तो जो भी सरेंडर वैल्यू जो भी बीमा कंपनी से रुपए मिलेंगे तो अपन क्या करेंगे, सभी साझेदारों को क्या करेंगे, जमा करेंगे। प्रविष्टि क्या हो जाएगी, जेएलपी अकाउंट डीआर यानी joint life policy account DR to all partner capital account. किस दिन कौन सा रेशियो, कौन सा भाई, ओल्ड रेशियो यानी पुराने अनुपात में, ध्यान रखना पुराने अनुपात में क्या करेंगे, सभी साझेदारों के पूंजी खाते में जमा कर देंगे जेएलपी की राशि को। किस दिन, जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है उस दिन की राशि, साझेदार के अवकाश ग्रहण के दिन, जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है उस दिन अपन क्या पुष्टि करेंगे, समर्पण मूल्य जो आपको दिया होगा क्वेश्चन में कि इतना समर्पण मूल्य सरेंडर वैल्यू है, तो सरेंडर वैल्यू जो पुष्टि करेंगे तो पुष्टि क्या हो जाएगी, JLP account DR to all partner capital account. अपन कौन से रेशियो में, ओल्ड रेशियो में क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे, क्योंकि सभी साझेदारों का क्या है इसमें हक है, इसको सभी साझेदार पुराना साझेदार हैं और पुराना अनुपात में क्या कर देंगे, पुष्टि कर देंगे। JLP account DR to all partner capital account, JLP राशि जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट, JLP की राशि वो राशि है यहाँ जो राशि आपको क्या हो रही है बीमा कंपनी से समर्पण करने पर, यानी आप क्या कर रहे हो पॉलिसी को बीमा कंपनी को समर्पित कर दिया कि ये लो आपकी पॉलिसी आपके नाम, अब हम आगे पॉलिसी को चालू नहीं रखना चाहते हैं, तब बीमा कंपनी जो रुपए देती है वो रुपए कहलाते हैं सरेंडर वैल्यू। और सरेंडर वैल्यू पर सभी का हक है क्योंकि फर्म व्यापारिक खर्चा है और फर्म सभी किस तीनों साझेदार हैं, चार साझेदार हैं, सभी का क्या कर रही थी, संयुक्त रूप से क्या कर रही थी, भुगतान कर रही थी, और संयुक्त रूप से सब पर पॉलिसी ले रखी है, तो सभी साझेदारों में क्या कर देंगे, बांट देंगे।
तो समर्पण मूल्य राशि का लेखा करने पर पुष्टि हो जाएगी JLP account DR to all partner capital account. अब देखो, अब नंबर दो की बात करें। अब अगर आपको सूचना दे रखी हो कि सम जेएलपी अकाउंट है उसको क्या की सूचना दे रखी हो, बंद करने की सूचना दे रखी हो, जेएलपी खाता बंद करने की सूचना दी होने पर आपको कह रखा हो कि जेएलपी अकाउंट को क्या किया जाता है, जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट को अब साझेदार हैं वो क्या करना चाहते हैं, क्लोज करना चाहते हैं, यानी कि साझेदार अवकाश ग्रहण कर लिया तो वो जो पीछे से साझेदार बचे हैं वो चाहते हैं कि अब अपन जेएलपी अकाउंट को क्लोज कर दें, अकाउंट को अपन आगे फ्यूचर में नया खुलवा लेंगे, नई पॉलिसी ले लेंगे, लेकिन इसको अपन क्लोज करना चाहते हैं। तब क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया था, जब जेएलपी अकाउंट को क्लोज करना चाहते हैं तो सही साझेदार हैं वो क्या करेंगे, समर्पण मूल्य की राशि को, सरेंडर वैल्यू को क्या करेंगे, नए अनुपात में वहन करेंगे। कौन से अनुपात में, नए अनुपात में जो न्यू रेशियो होगा। तब पुष्टि क्या हो जाएगी, देखो वहन करेंगे वो, पुष्टि हो जाएगी रिमेनिंग, रिमेनिंग का मतलब जो पार्टनर बचे हैं, remaining partners capital account DR to क्या कर देंगे, JLP account, remaining partner capital account DR to JLP account हो जाएगी, remaining partner capital to JLP account. कौन से रेशियो में, ध्यान रखना न्यू रेशियो, नए अनुपात में, और राशि कौन सी, समर्पण मूल्य वाली, यानी समर्पण मूल्य की राशि है उसे नए अनुपात में वहन करेंगे। पुष्टि क्या हो जाएगी, remaining partners capital account DR to JLP account, remaining partners capital account DR to JLP account, ये आपकी पुष्टि हो जाएगी जेएलपी खाते के बंद करने की सूचना दी होने पर। और पुष्टि क्या हो जाएगी, रिमेनिंग टू जेएलपी, समर्पण मूल्य की राशि से पुष्टि करेंगे और कौन से अनुपात में, नए अनुपात में क्या करेंगे, सह साझेदार वहन करेंगे। अब आगे देखो बात करें नंबर तीन, देखो ये तो अपन ने बात की जब अपन के क्वेश्चन में दे रखा हो, लेकिन अगर वास्तव में रियल में अगर मान लो किसी दिन साझेदार अवकाश ग्रहण करता है और उसी दिन बीमा पॉलिसी को क्या करते हैं, समर्पित कर देते हैं, पॉलिसी को समर्पित कर दिया और राशि भी प्राप्त कर लियो, बीमा कंपनी को समर्पित करके सरेंडर वैल्यू आपने बीमा कंपनी से प्राप्त कर लियो, तब क्या पुष्टि होती है, देखो देखें तो आपकी सीधी सी बात है, जब प्राप्त राशि प्राप्त कर ली तो पुष्टि क्या हो जाएगी, आपको पता है रुपये आएंगे, जो सरेंडर वैल्यू आपकी है वो सरेंडर वैल्यू आएगी, तो पुष्टि क्या हो जाएगी, केस आ रहा है और किसके रूप में आ रहा है, जेएलपी के रूप में आ रहा है, तो पुष्टि क्या हो जाएगी, देखो देखें समर्पण मूल्य की राशि प्राप्त करने पर पुष्टि क्या हो जाएगी? Cash account D R to J L P account. मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, आप जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट लिख सकते हैं। Cash account D R to J L P account, बीमा कंपनी से प्राप्त होने वाली राशि, प्राप्त राशि आ जाएगी। पुष्टि क्या हो जाएगी? Cash account D R to J L P account, जो बीमा कंपनी से आपको क्या हुई है, राशि प्राप्त हुई है। कब? जब आपने बीमा पॉलिसी को वास्तव में रियल में सरेंडर कर दिया हो और बीमा कंपनी ने आपको रुपए दे दिए हो। अब आगे आप क्या करोगे, जो कैश टू जेएलपी मिला है इस राशि को आपको क्या करोगे, वापस पॉलिसी की राशि बांटने पर वही ये जो राशि प्राप्त हुई है बांटने पर, तो वही अपन जो अभी बांटने वाली की थी पुष्टि, क्या पुष्टि कर देंगे, वही JLP account D R to all partners capital account, JLP account D R to all partners capital account, कौन से रेशियो में, ओल्ड रेशियो में, कौन सी राशि, समर्पण पर प्राप्त राशि, जो आपको समर्पण राशि मिली है उस राशि को अपन क्या करेंगे, बांट देंगे, पॉलिसी प्राप्त राशि बांट देंगे। तो पुष्टि क्या हो जाएगी, JLP account D R to all partners capital account. पुष्टि क्या हो जाएगी, JLP account D R to all partner capital account. तो आपने ये सारी पुष्टियां समझ ली होगी। देखो देखें, सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, देखो देखें भाई, जब आपको मेन चीज़ें क्या ध्यान रखनी है, साझेदार का अवकाश ग्रहण पर बीमा पॉलिसी का समायोजन पड़ते हैं। देखो यदि सभी साझेदारों के जीवन पर संयुक्त रूप से बीमा पॉलिसी ले रखी हो, यानी ज्वाइंट रूप से, और उसमें अगर बात की जाए तो क्या होता है कि आपको क्या करना है, जिस दिन साझेदार अवकाश ग्रहण करता है उस दिन साझेदार की जो समर्पण मूल्य की राशि होती है, ठीक है, उसे अपन क्या करते हैं, सभी साझेदारों पुराने अनुपात में बांट देते हैं। क्या करते हैं, सभी साझेदारों पुराने अनुपात में बांट देते हैं। तो पुष्टि क्या करते हैं, JLP account D R to all partner capital account, कौन से रेशियो में, ओल्ड रेशियो में। उसके बाद अगर बात करें अपन आगे, अब ये ऑप्शन होता है कि अगर वो पॉलिसी खाता सह साझेदार पॉलिसी खाता चालू रखना चाहते हैं, अगर सह साझेदार पॉलिसी खाता अगर चालू रखना चाहते हैं तो क्या होता है कि जो है समर्पण मूल्य की राशि है उस राशि को अपन बैलेंस शीट में एसेट साइड में दिखाएंगे, चिट्ठ समर्पण मूल्य राशि से चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में दिखाएंगे। उसके अलावा बात करें यदि सह साझेदार पॉलिसी खाते को बंद करना चाहते हैं तो अपन क्या करेंगे, ये जो है सह साझेदार हैं वो क्या करेंगे, समर्पण मूल्य की राशि को नए अनुपात में क्या करेंगे, वहन करेंगे, न्यू रेशियो में क्या करेंगे, समर्पण मूल्य राशि को वहन करेंगे। ठीक है, और संवरण मूल्य क्या होता है? फर्म द्वारा बीमा पॉलिसी को आगे चालू नहीं रखने पर बीमा कंपनी से जो राशि प्राप्त होती है वो राशि क्या कहलाती है? संवरण मूल्य कहलाती है। यानी बीमा पॉलिसी को बीमा कंपनी को वापस समर्पित करने पर बीमा कंपनी से जो राशि प्राप्त होती है वो राशि आपके सरेंडर वैल्यू संवरण मूल्य कहलाती है। इसके अलावा अगर बात करें आगे प्रविष्टियों, अपने देखी संवरण मूल्य की राशि का लेखा करते हैं तो अपन प्रविष्टि क्या कर देते हैं भाई? जेएलपी अकाउंट या to all partner capital account, कौन से रेशियो में? ओल्ड रेशियो में, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब अगर पॉलिसी खाता बंद करना चाहते हैं, पॉलिसी खाता क्या करना चाहते हैं? बंद करना चाहते हैं, तो अपन क्या कर देंगे? प्रविष्टि remaining partner capital account D R to JLP account, कौन से रेशियो में? न्यू रेशियो में। अब अगर आपने वास्तव में बीमा पॉलिसी को समर्पित कर लिया और बीमा कंपनी से रुपए प्राप्त कर लिया, प्रविष्टि क्या कर देंगे? Cash account D R to JLP account, और जेएलपी की प्राप्त राशि को बांटने पर प्रविष्टि हो जाएगी JLP account D R to all partner capital account, कौन से रेशियो में? ओल्ड रेशियो में। तो ये आज अपने बात की जब प्रीमियम को क्या माना जाता है? व्यापारिक खर्चा माना जाता है। जब प्रीमियम को व्यापारिक खर्चा माना जाए तो किस प्रकार से संयुक्त जीवन पॉलिसी का समायोजन किया जाता है, किस प्रकार से उसकी प्रविष्टियां होती है। आगामी क्लास में अपन पढ़ेंगे जब प्रीमियम को पूंजीगत खर्चा माना जाता है। इसके अलावा अपन आगे दो उदाहरण करेंगे और उसके बाद अपन जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे मृत्यु पर। जब साझेदार मर जाता है, मृत्यु हो जाती है, तब अपन क्या करते हैं? आईएलपी, एक तो आईएलपी इंडिविजुअल लाइफ पॉलिसी और एक जेएलपी जॉइंट लाइफ पॉलिसी, इनका अपन किस प्रकार से निदान करते हैं वो अपन दो दिन बाद में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप इस वीडियो को एक बार और देखना, जितनी बार आप वीडियो को ज़्यादा देखेंगे उतना ही आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो एक बार इस वीडियो को आप रिपीट करना, एक बार देखने के बाद और इसको नोट करना आप रजिस्टर में, तो आपको अच्छे समझ में आएगा। आप इन प्रश्नों को याद करने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना कि किस प्रकार से ये जो है आपके प्रविष्टियाँ बन रही है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।